हमें दुख है, रोना आता है घर पे कि इतनी ठंड में हमारी संगत यहाँ, किसान भाई यहाँ खड़े हैं और हमारे को घर के अंदर अपने फ्लैटों में ठंड लगती है इतनी, रजाइयों और रूम हीटर के अंदर हमारे को ठंड लग रही है और हमारे किसान भाई बहन यहाँ बैठे हैं।
एजुकेटेड हैं आप, सब एजुकेटेड हैं, तो आप ऐसे क्यों अनपढ़ वाली हरकतें करते हैं कि हम मोदी के साथ ही खड़े होंगे? इतनी अंधभक्ति प्लीज़ अपने घर में छोड़ के आइए और यहाँ पे सेवा करिए। आप एजुकेशन को क्यों नहीं उस तरीके से लेते? वैसे तो कहते हैं हम पढ़े लिखे हैं, पढ़े लिखे हैं, ये आपकी एजुकेशन है? घर में बैठ के आप कह रहे हैं किसान गलत है, किसान गलत है। जो आपके जो आपकी प्लेट में खाना डाल रहे हैं वो बंदा कभी गलत नहीं हो सकता।
एक्सपीरियंस करके बोलना चाहिए ना।
आप अपनी मम्मी को कभी कहेंगे कि नहीं मम्मी गलत है, मम्मी पीसफुल है।
एनवायरनमेंट है, कोई ऐसा आतंकवादी तो नहीं दिख रहे ना आपको, बिल्कुल पीसफुल है। हमें भी वो अपने परिवार की तरह ट्रीट कर रहे हैं। हमें ये नहीं समझ आता कि बाहर लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है। यहाँ आके एक्सपीरियंस करें, फिर अपने एक्सपीरियंस शेयर करें लोगों से। मीडिया तो हमें बिल्कुल भटका रही है ना। हम रात को टीवी लगाते हैं, एक घंटा रजाई में बैठ के टीवी देखते हैं, मीडिया हमें मिसगाइड कर रही है।
ਟਰਾਲੇ ਭਰ ਭਰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, 6-6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮੋਦੀ ਝੁਕੇਗਾ ਨਹੀਂ, ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਚਾਰੇ ਆਰਡੀਨੈਂਸ, ਓਨਾ ਚਿਰ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ।
बट इस जगह पे यहाँ पे किसान सारे सही हैं। आप यहाँ पे देखो हम आतंकवादी हैं। मैं डीयू की स्टूडेंट हूँ, मैं आतंकवादी हूँ। Please tell me if I am if I am a terrorist.
ये तो जंपिंग है। अब ये जैसे ये जत्था मुझे अभी यहाँ दिखा, ये सब युवाओं का जत्था है। और ये क्या बोलते हैं आप लोग?
वाईएसडी टीम है, वाईएसडी टीम, हाँ, यूथ सिख दिल्ली टीम है जिस, हाँ जी,
YSD team, youth Sikh Delhi team है। और ये सबके हाथ में कुछ बांटने का सामान देख रहा हूं मैं। क्या आप लोग यहाँ बांट?
हमने अभी अचार, अचार लेकर आए थे, आ, साबुन लेकर आए थे और जुराबें और ग्लव्स और सॉक्स सब लेकर आए थे और संगत को बांटने के लिए।
अच्छा, तो ये जैसे मैं देख रहा हूँ किसी के पास जुराबे हैं, आपके पास भी ग्लव्स हैं, जुराबे हैं और अचार हैं।
हाँ जी, हाँ जी, अचार है, हाँ हाँ जी, हाँ जी,
तो ये आप लोग ऐसे यहाँ जो भी यहाँ आंदोलन कर रहे हैं उनको बांटने आई हैं,
जी बिल्कुल आए हैं। हाँ जी, हाँ जी।
तो क्यों बांटने आए हो?
हमारे को, हमें दुख है, रोना आता है घर पे कि इतनी ठंड में हमारी संगत यहाँ, किसान भाई यहाँ खड़े हैं और हमारे को घर के अंदर अपने फ्लैटों में ठंड लगती है इतनी, रजाइयों और रूम हीटर के अंदर हमारे को ठंड लग रही है और हमारे किसान भाई बहन यहाँ बैठे हैं। तो उस यदि मोदी नहीं सुनेगा तो हम दिल्ली के लोग, वाईएसडी टीम, हम सड़कों पे खड़े हो जाएंगे आकर। बहुत दुख वाली बात है जो हम बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं इसको। हम चाहते हैं कि देखो हमारे किसानों का हौसला देखो, उन्होंने कहा किसी ने जिम बनाया है, किसी ने लंगर लगाए हैं जी, बर्त-, कपड़े तो धोने के लंगर लगाए हैं, किसी ने कुछ। हमारी तो बहुत तुच्छ सी सेवा है, कुछ सेवा नहीं है हमारी, तो बिल्कुल सेवा नहीं कर रहे। लेकिन सुनना चाहिए, वो हमारे लिए भी लड़ रहे हैं, अपने नहीं लड़े, हमारे लिए भी लड़ रहे। कल को हमें भी परेशानी होगी, आम जनता को भी परेशानी होगी, जो समझ ही नहीं जा रही है।
आम जनता जिस दिन समझ जाएगी ना कि किसान अपने लिए नहीं हमारे लिए भी लड़ रहे हैं, उस दिन देखो कामयाबी हमें मिलेगी मिलेगी।
तो आप पहले भी यहाँ आए हो आप लोग या आज आए हो?
जी हाँ जी, पहले भी आए हैं, तीन चार चक्कर पहले भी लगा चुके हैं। मेरे हस्बैंड अलग सेवा कर रहे हैं, मेरा बेटा तीन चार बार अपने दोस्तों के साथ अलग आ चुका है। तो सेवा हम लगातार हर संडे की संडे निभा रहे हैं।
देखिए, हम सब खुद ड्यूटीज़ वाले हैं, सारे जॉब्स करते हैं, सारे जॉब एडिड पर्सन हैं। जो भी हम अब बात आएगी आपको, आपका सवाल होगा नेक्स्ट हमें फंडिंग कहाँ से आ रही है। गुरु नानक देव जी ने हमें समझाया कि अपने कमाई का दसवंत निकालो। वो दसवंत हम चाहते हैं कि वो वैल्यू फॉर मनी वाला हिसाब किताब हो, तो हम उन्हीं पर्सन को दे रहे हैं जो हमें लगता है कि ये नीडी हैं। बाकी आपको मालूम है कि दिल्ली है, दिल्ली तेज़ बहुत है, दिल्ली के बंदे बहुत तेज़ हैं, यहाँ से चोर बाजारी भी करने स्टार्ट हो चुके हैं। बट हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो जितना भी दसवंत है या जितनी भी संगत हमारे साथ जेन्युइन पर्सन को मिले।
जेन्युइन जेन्युइन लोगों को जाए, जेन्युइन किसानों को हमारा
ये team USD youth, sorry YSD, team YSD youth Sikh
Y S D, Y Delhi,
दिल्ली।
अच्छा यूथ सिख दिल्ली।
ये पंद्रह साल पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है, हम रेगुलर सेवा कर रहे हैं। पंद्रह पंद्रह साल पहले हमारे स्वर्णजीत सिंह प्रधान साहब हैं, उनको पता लगा कि भैया जब हम नगर कीर्तन निकलते हैं, हमने नगर कीर्तन खुद एंटरटेन किए होंगे, आज तो कोविड के चक्कर में वो भी बंद है। तो
हमने कोविड एपिडेमिक में बहुत सेवा की है अपने दिल्ली वासियों की, बहुत ज़्यादा लंगर लगाए हैं वाईएसडी टीम ने, क्योंकि ये किसी भी पॉलिटिक्स से रिलेटेड नहीं है। अपनी वाईएसडी टीम है जो हमारे लड़के लड़कियां जुड़े हैं, यूथ जुड़ी हुई है, जिसके अंदर सेवा की भावना है। देखो आप एक
बेटा आप, आप पढ़ते हो?
हाँ जी, मैं मैं माता सुंदरी कॉलेज की स्टूडेंट हूँ।
किस क्लास में?
फाइनल
माता सुंदरी की स्टूडेंट हैं, तो आप पढ़ाई छोड़ के ये सेवा करने क्यों आए?
हाँ जी, मैं अ, मोदी के अगेंस्ट हूँ। Let me clear that he has no clearance of this law. There are three laws and each and every law has clearly stated that it would be expensive for not only farmers but also us civilians. Okay, so you have to you have to accept that. Okay, आप एजुकेटेड हैं, आप सब एजुकेटेड हैं, तो आप ऐसे क्यों अनपढ़ वाली हरकतें करते हैं कि हम मोदी के साथ ही खड़े होंगे? इतनी अंधभक्ति प्लीज़ अपने घर में छोड़ के आइए और यहाँ पे सेवा करिए। आप एजुकेशन को क्यों नहीं उस तरीके से लेते? वैसे तो कहते हैं हम पढ़े लिखे हैं, पढ़े लिखे हैं, ये आपकी एजुकेशन है। घर में बैठ के आप कह रहे हैं किसान गलत है, किसान गलत है। जो आपके, जो आपकी प्लेट में खाना डाल रहे हैं वो बंदा कभी गलत नहीं हो सकता।
एक्सपीरियंस करके बोलना चाहिए ना।
आप अपनी मम्मी को कभी कहेंगे कि नहीं मम्मी गलत है, मम्मी चाहे गलत भी हो ना वो तब भी सही होती है। बट इस जगह पे यहाँ पे किसान सारे सही हैं। आप यहाँ पे देखो हम आतंकवादी हैं, मैं डीयू की स्टूडेंट हूँ, मैं आतंकवादी हूँ। Please tell me if I am, if I am a terrorist. I am not a terrorist, I am a student and I will be standing for my farmer.
आपका क्या नाम है बेटा?
मैं अमनप्रीत कौर हूँ, डीयू की student, Delhi University. I am a regular student. I am learning French and bachelors of commerce and I am standing here with my farmers.
आप पढ़ाई करते हो?
हाँ जी, मैं S G T B Khalsa college से फर्स्ट ईयर एम ए की स्टूडेंट हूँ।
कहाँ? तो आप यहाँ क्यों आए आज सेवा करने? क्या ऐसा लगा कि आपको यहाँ आना चाहिए Singhu Border पर?
एक महीना हो गया हमारे सारे सिंह इधर, सारे किसान इधर बैठे हुए हैं, हम लोग घर पे बैठे हैं। आज पहली बार हमें मतलब लड़कियों को मौका मिला है कि हम लोग यहाँ पर आएँ, सबको सेवा करें, सबसे मिलें। बहुत अच्छा लग रहा है सबसे मिलकर। इधर का जो इन्वायरमेंट है, इन्वायरमेंट देख के इतना अच्छा लग रहा है। बस मोदी जी से एक पीसफुल।
पीसफुल एनवायरनमेंट है, कोई ऐसा आतंकवादी तो नहीं दिख रहे हैं ना आपको, बिल्कुल पीसफुल है। हमें भी वो अपने परिवार की तरह ट्रीट कर रहे हैं। हमें ये नहीं समझ आता कि बाहर लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है। यहाँ आके एक्सपीरियंस करें, फिर अपने एक्सपीरियंस शेयर करें लोगों से। मीडिया तो हमें बिल्कुल भटका रही है ना, हम रात को टीवी लगाते हैं, एक घंटा रजाई में बैठ के टीवी देखते हैं, मीडिया हमें मिसगाइड कर रही है। यहाँ पर आपने सारे ट्रैकर क्यों बंद किए हैं? यहाँ पर लोगों की ओरिजिनल लाइफ तो देखो ना, वो कैसे व्यतीत कर रहे हैं अपनी लाइफ। उन्होंने कुछ नहीं मांगा आपसे, उन्होंने सिर्फ वो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। एक रोटी खा रहे हैं सिंपल और अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। लेकिन यहाँ आके लोग देखते ही नहीं है उनकी लाइफ। घर बैठ के बोलने से कुछ नहीं होगा, यहाँ आके एक्सपीरियंस करो, बिल्कुल पीसफुल एटमॉस्फेयर है। यहाँ कोई दंगा फसाद नहीं हो रहा, कोई आपको हार्मफुल इफेक्ट नहीं कर रहा है, पुलिस साथ में खड़ी है। आप आके देखिए और फिर अपने एक्सपीरियंस खुद बनाइए ना। हमें हमारे कहने से कुछ नहीं होगा, ना मोदी के कहने से कुछ होगा। अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए, खुद आइए, अपने एक्सपीरियंस बनाइए।
यहाँ पे देखो कौन है आतंकवादी, यहाँ सबसे पूछे कौन है यहाँ पे आतंकवादी।
सर आज हम देखिए आज
आप मोदी को बुला के यहाँ से पूछिए कि यहाँ पे कौन है आतंकवादी। अंकल आप आतंकवादी हो?
खुद तो वो कभी विजिट के लिए आए नहीं ना, खुद तो कभी मोदी जी विजिट के लिए आए नहीं है।
आप आतंकवादी हो?
हम तो गुरु की बात मानने वाले हैं।
कभी मोदी जी को आपने देखा है बाय फेस? कभी वो इस जगह आए हों? किसी भी बॉर्डर पर वो नहीं गए। वो दिल्ली से बाहर कहाँ जा रहे हैं हमें नहीं पता।
अब देखिए ये यूथ हैं और इनका एक संगठन है team Y S D youth Sikh Delhi, और ये यहाँ कुछ अपनी तरफ से सेवा करने आए हैं और किसी के पास जुरावे हैं, अचार है और भी जो ऐसे जाड़े में ज़रूरत का सामान है वो बांटने आए। आपने दो बच्चों को सुना, दो बच्चियों को सुना और ये दोनों स्टूडेंट हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के, और इनकी बात सुनकर आपको अंदाज़ा लगा होगा कि क्या तकलीफ़ होती है जब जो किसान यहाँ 10-12 किलोमीटर तक सड़क पर ऐसे खुले आसमान के नीचे या टेंट में या ट्रॉली में या ट्रॉली के नीचे ज़मीन पर इस ठंड में सो रहे हैं तीन डिग्री टेम्परेचर पर, और ऐसे लंगर में रोटी सब्जी कुछ खा रहे हैं, और उसके बाद इन किसानों के लिए किस तरह की भाषा का इस्तेमाल होता है सत्ताधारी दल के नेता, मंत्री और मीडिया के बहुत सारे लोग, और ऐसे ऐसे सांसद बीजेपी के कि कहते हैं कि गाँव के ठलुए यहाँ जमा हो गए जिनके पास गांव में कोई काम नहीं था, यहाँ अच्छा खाना मिल रहा है, अच्छी रजाइयाँ मिल रही है, गर्म पानी मिल रहा है, इसलिए ठलुए यहाँ बैठे। वही तकलीफ इनकी थी। और मैं भी यहाँ पच्चीस दिनों से आ रहा हूँ, तमाम वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ कि इन तस्वीरों को देखकर अंदाज़ा लगाइए, इन चेहरों को देखकर आप सोचिए कि ये चेहरे कौन हैं। क्या इसमें कोई खालिस्तानी, आतंकवादी, पाकिस्तानी या ऐसा शख्स दिखता है जो देश से आपसे कम मोहब्बत करता है? चाहे आप घर में बैठकर, सही कहा इस बच्ची ने कि रजाई में बैठकर आप टेलीविज़न देखते हैं और कुछ चैनल देखते वक्त आपको लगता होगा ये टुकड़े टुकड़े गैंग है, ना जाने किस गैंग के सदस्य हैं। ये कर मैं आपसे बात करने से पहले कुछ बुजुर्गों के चेहरे देखिए। अब जैसे देखिए, मेरे ख्याल से पचहत्तर साल या उसके आसपास उम्र होगी,
साल की हाँ जी, सत्तर साल की उम्र है।
सत्तर साल उम्र हो गई। एक और बुजुर्ग देखिए पीछे खड़े हैं, अब इनके चेहरे देखिए, ये चेहरे जानबूझ के आपको देखना जरूरी है। कितनी उम्र है आपकी? उम्र कोई पूछ सकते हैं पंजाबी में?
साठ साठ ते साठ ते पंज।
साठ से पैंसठ, मुझे ज़्यादा लगती है, थोड़ा आप कंफ्यूज कर रहे हैं, लेकिन को, कोई बात नहीं, जो भी उम्र है। तो ये बुजुर्ग हैं और ऐसे बुजुर्ग किसान सत्तर अस्सी पचासी साल के, एक मिनट, ऐसे बुजुर्ग किसान यहाँ लगातार बीते तीस दिनों से, बत्तीस दिनों से यहाँ धरना दे रहे हैं, मोर्चेबंदी कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं और ऐसे वक्त गुजार रहे हैं। और ऐसे ही किसानों के लिए जब ऐसी बातें कही जाती है तो जिन्हें तकलीफ होती है वो यहाँ आते हैं, अपनी राय व्यक्त कर रहे हैं। और मैं तो अपनी बात लगातार कर रहा हूँ, तो आपने बहुत अच्छी बात कही और मैं आपकी बात से सौ फीसदी सहमत हूँ। हर आदमी को हक है लोकतंत्र में अपना प्रोटेस्ट करने का। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि राइट टू प्रोटेस्ट किसी का भी लोकतंत्र में विरोध का अधिकार है। अब उसके तरीके पर आप सवाल उठा सकते हैं अगर कहीं लगता है कि उस तरीके की सीमा को कोई उल्लंघन करता है। लेकिन खास बात जो इन, इन्होंने कहा, इस लेडी ने, और हम सब भी बार-बार आकर देखते हैं और वीडियो में बताया कि बत्तीस दिन से जहां ऐसे हजारों लोग दस बारह किलोमीटर तक कतारबद्ध सड़क पर हों, उसके बाद यहाँ कोई उस तरह की उद्दंडता नहीं है, कोई ऐसी शरारत नहीं है, कोई ऐसा हंगामा नहीं है और पूरी तरह से डिसिप्लिन जिसको कहते हैं, अनुशासन है और बहुत मोहब्बत से, तहजीब से आपसे बात करते हैं। जिससे भी बात करेंगे उनके चेहरे पर मुस्कान दिखती है और तब लगता है कि आप कहाँ हैं। असली भारत, असली भारत यहाँ है। जब आप यहाँ आएंगे तभी महसूस करेंगे। हाँ, टेलीविज़न देखेंगे, रमेश बिधूड़ी जैसे सांसदों को सुनेंगे, बीजेपी के प्रवक्ताओं को सुनेंगे और ऐसे लोगों को सुनेंगे तो लगेगा कि ये टुकड़े टुकड़े गैंग हैं, देश विरोधी हैं। लेकिन जब यहाँ आएंगे तो आपको पता चलेगा Singhu Border पर जो बैठे हैं ये कौन लोग हैं। यही आपने कहा। आप कहाँ से आई हैं?
मैं दिल्ली से आई हूँ।
आप भी दिल्ली से आई हैं। आप सब लोगों का दस बारह लोगों का ग्रुप है। आप कुछ कहना चाह रहे थे?
सर मैं कहना
पहले इनसे एक मिनट, इस इन बुजुर्ग से मैं बात करूंगा, एक सेकंड आता हूं आपके पास। आप कहाँ से आए? पता नहीं हिंदी आप समझ पाओ, समझा?
पूरा हिंदी भी समझे, पंजाबी बोलता है, जो बोलेगा वही बोलेंगे।
जो बोले सो निहाल।
हाँ, पूरा हाल।
आपका क्या नाम है?
दारा सिंह हमारा नाम।
दारा सिंह तो बहुत भारी नाम है। दारा सिंह देश के पहलवान थे। दारा सिंह
हुण भी पैर वाला खुंडा लेके आया। किसी के देखा, किसी के पास खुंडा कितने जाता ट्राली में, किसे देखा?
नहीं देखा।
हाँ तो फिर हम ऐसा रखता खुंडा, देख खुंडे में बाले बाले, हाँ देख बाले इस खुंडे में।
अच्छा, ये तो जंप, ये तो जंपिंग है, ये तो जंपिंग है।
हाँ वाहेगुरु जी का खालसा।
आप कितने दिन से?
मैं
वाहे गुरु जी की खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह।
बीस दिन नहीं रहते, बीस दिन हो गए, बीस दिन, बीस दिन हो गए।
आप कितने दिन से हैं यहाँ? बीस दिन हो गए। तो बीस दिन से आपके परिवार में वहाँ लोग पंजाब में कहाँ से आए आप?
अब पंजाब से मोगा जिला हमारा, कोट सदर खां है।
मोगा से। तो, तो मोगा में फैमिली आपकी है?
हाँ सब है, परिवार वाला है, दोत पोते वाला। हाँ पोते
पोते वाले हैं। तो आपके पोते और बेटे वहाँ हैं, आप यहाँ?
बेटे उत्थे है, ये हम इत्थे रहते हैं।
तो पोते इनके वहाँ हैं।
हमें जाना है, आप जरा उनका करके हमें।
हाँ चलिए बस खत्म करते हैं। हाँ ठीक है। तो इनके परिवार के लोग वहाँ हैं, लेकिन ये बुजुर्ग यहाँ हैं।
और ऐसे तमाम बुजुर्ग किसान जो यहाँ बैठे हैं, जब उनसे पूछेंगे कि आप यहाँ क्यों बैठे हैं, कब तक बैठेंगे, तो कहेंगे हक लेके जाएंगे। पंजाबी में कहते हैं शायद हक लेके जावेंगे,
लेके छोड़ेंगे, कोई ऐसा जाएंगे नहीं, जाना नहीं।
तो ये सब इसी इस
ऐसी बात ਸੁਣੋ ਮੇਰੇ ਇੱਕ, ਸਾਡੇ ਵੱਡ ਵਡੇਰੇ ਰਿਕਾਰਡ ਆਪਦੀ ਉਸ ਨਰਸਰੀ 'ਚ ਵੇਖ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਏ। ਸਾਡੇ ਵੱਡ ਵਡੇਰਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ? ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਏ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਉੱਤੇ ਛੱਪਰ ਪਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ।
चलिए, थोड़ी बात समझ में नहीं आई, लेकिन आपकी फीलिंग मैं समझ गया, फीलिंग मैं समझ गया। सबको मैं सलाम करता हूँ, तमाम बुजुर्गों को। आप कुछ कहना चाह रहे थे? बात
सर मैं कहना चाह रहा हूँ, अगर ये मो-, मोदी सरकार प्राइवेटाइजेशन कर रही है, ठीक है, आज जो हमारी थाली में खाना मिल रहा है हमको पचास रुपये प्लेट, अगर ये प्राइवेटाइजेशन हो गई, ये छः महीने की साल के बाद तो मोदी इनको किसानों को पूरा पैसा देंगे, उसका इनको पैसा देना भी कम कर देंगे, और आपकी थाली जो पचास रुपये की थाली है वो आपको डेढ़ सौ रुपये से कम मिल जाए ना, तो आप जो कहेंगे हम मार जाएंगे। डेढ़ सौ रुपये भी वो थाली नहीं मिलेगी आपको, दाल रोटी सब्जी आपको डेढ़ सौ रुपये की मिलेगी जो आपको पचास रुपये की मिल रही है। और ये किसान ऐसे नहीं बैठे हुए, इतनी ठंड में हमारा शहीदी दिवस चल रहा है, आज कीर्तन दरबार चल रहे हैं, आज हम लोगों को गुरुद्वारे में होना चाहिए, कीर्तन करवाना चाहिए, लेकिन हम रोडों में बैठे हुए या ठंड में बैठे हुए हैं बिना कोई ग्लव्स के। कोई सरकार आई, मोदी सरकार आई, कोई बीजेपी कोई आया, कोई नहीं आया।
नहीं, वो तो अरुणाचल के किसानों से डिजिटली बात कर रहे हैं ना, तमिलनाडु के किसान से बात कर रहे हैं, उड़ीसा के।
दो मिनट बात सुनिए, अगर मैं आपको, अगर आप मेरे को, आप मेरे को कहें कि इंटरव्यू देना है आपने, आप डिजिटली इंटरव्यू दे दो, ठीक है, आपने वहाँ से दे दिया, मैंने यहाँ से दे दिया, आप बीच में आए, आपने आया, आपने देखा क्या चल रहा है, टेररिस्ट टेररिस्ट बोल रहे हो आप, यहाँ पे देखे क्या, क्या हो रहा है, फिर आराम से बैठे हुए हैं, कुछ कर नहीं रहे, लंगर दे रहे हैं। आसपास के लोगों को पूछ लीजिए उनसे, एक महीना हो गया उन्होंने लंगर खाया बनाया हो तो रोटी खाना बनाया उन घर में तो बताएं, यहाँ से लंगर खा रहे हैं, यहाँ से उनको हर चीज़ मिल रही है, तो मोदी सरकार क्यों नहीं झुक रही? बस तीन बिल है ना, उन्होंने हमने तो कुछ नहीं कहा ना, तीन बिल कैंसिलेशन करे हैं। और ये कब बिल पास हुआ है? लॉकडाउन के अंदर। ये बिल जो पास हुए हैं, तीन बिल पास हुए हैं, तीन बिल लॉकडाउन के अंदर पास हुए हैं।
अच्छा चलिए, आखिरी आखिरी ये आ गए और ये कह रहे हैं बहुत अधिकार के साथ कैमरा इधर करो, तो करना तो पड़ेगा। बस इनसे सुनते हैं, आप लोग अगर सेवा के लिए आगे जाना चाहो तो जा सकते हो।
हाँ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ। ਵੇਖੋ ਜੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਆਏ ਆ, ਤਿੰਨ ਮਹੀਨੇ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਪਿੱਛੇ ਲਾਈਨਾਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਹੁਣ ਮਹੀਨਾ ਪੰਜੀ ਤਰੀਕ ਦੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ, ਜਿੰਨੇ ਬਾਰਡਰ ਤੋੜ ਕੇ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਨਿੱਕੀ ਮੋਟੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਬੱਚੇ ਸਾਰੇ ਨੈਟ ਵੇਖ ਕੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖ ਕੇ, ਸੁਣ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹੈ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ। ਬੀਬੀਆਂ ਵੀ ਟਰਾਲੇ ਭਰ ਭਰ ਆਉਣ ਡੀਆਂ ਨੇ, ਛੇ ਛੇ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮੋਦੀ ਝੁਕੇਗਾ ਨਹੀਂ, ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਚਾਰੇ ਆਰਡੀਨੈਂਸ, ਓਨਾ ਚਿਰ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਭਾਵੇਂ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰਨਾ ਪਵੇ, ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਵੀ ਬਹਿਣਾ ਪਵੇ, ਸਾਲ ਬਹਿਣਾ ਪਵੇ, ਦੋ ਬਹਿਣਾ ਪਵੇ, ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਵੀ ਬਹਿਣਾ ਪਵੇ, ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿੰਨਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਤਕਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੀਏ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਅੱਜ ਤੋੜੀ। ਕੁੱਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਾ ਇਹ ਵਿਤਕਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ ਰੇਟ ਸਾਰਾ ਖਤਮ ਕਰਤਾ। ਆਪਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਾਦ, ਡੀਜੇਪੀ, ਡਾਇਆ ਯੂਰੀਆ ਕਿੱਥੇ ਚਲੇਗੀ, ਡੀਜ਼ਲ ਕਿੱਥੇ ਚਲੇ ਗਿਆ? ਕਿਸਾਨ ਅੱਜ ਮਰ ਰਿਹਾ, ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਖੇਤੀ ਰੁੜ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਆ। ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਹੱਕ 'ਚ ਆ? ਇਹ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਰੂ ਨੇ, ਖੇਤੀ ਮਾਰੂ ਨੇ। ਜੈ ਕਿਸਾਨ, ਜੈ ਜਵਾਨ, ਜਿੱਤ ਲੜਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ।
इन्होंने अपनी बात कही, आप कुछ कहना चाहते हैं?
हाँ, हाँ, कहेंगे। देखो बात सुनो, कि हम, मैं मोगा से आया हूँ, मैं साहब का फौजी भी हूँ।
कहाँ से आए हैं आप? फौजी हैं आप?
हाँ जी।
कब, अ, भारत, अ, की फौज में रहे आप?
मैं फौज में सर्विस की है सात साल, फिर हाँ, डिस्चार्ज लिया, फिर नहीं डिस्चार्ज आया मैं।
सात साल।
देखो बात यह है, उन्नीस सौ सतासठ में मैं उन्नीस सौ तिरसठ से सत्तर तक सर्विस की है।
किस साल से किस साल तक फौज में रहे? अच्छा, तो पैंसठ की लड़ाई के वक्त आप फौज?
लड़ाई लड़ी है, पंजाब स्पेशल लड़ाई लड़ी मैंने।
अच्छा, उस समय कहाँ पोस्टेड थे आप?
नहीं, मैं तो उसको, मेरे यूनिट तो रुड़की थी, लेकिन हम पीछे बैग संभालते थे।
चलिए, फौजी थे, पैंसठ के वार के समय ये भारतीय सेना में थे।
हमारे साथ इतना अन्याय हुआ कि हम बता नहीं, क्या बताएं आपको। हमारी उस टाइम जो तनख्वाह थी साढ़े बासठ रुपये थी, ते जो गेहूँ है इसका रेट था छिहत्तर रुपये, सत्तर और छः। अब देखो, अब एक फौजी भर्ती होंदा तो उसकी तनख्वाह ਜਿਹੜੀ है चाली हज़ार रुपया है। ਕਿੰਨੀ ਵੱਧ ਗਈ? ਪੈਂਹਠ ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ। ਜਿਹੜੀ ਕਣਕ ਆ ਉਹ ਛਿਹੱਤਰ ਰੁਪਈਏ ਸੀ, ਇਹ ਬਣੀ ਅਠਾਰਾਂ ਸੌ ਰੁਪਈਏ। ਇਹ ਪ- ਅਠਾਰਾਂ ਉੱਨੀ ਪਰਸੈਂਟ ਵਧੀ ਆ, ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਪਰਸੈਂਟ ਵੱਧ ਗਈ ਆ? ਐਵੇਂ ये तो छोटी बात है। आई ए एस अफसर है, जो उससे बड़े अफसर है, उनकी तनख्वाह और बहुत बढ़ गई है। हमारे साथ तो पहले ही अन्याय हो रहा है।
तो बहुत आसान कैलकुलेशन से इन्होंने बताया कि जब ये फौज में थे तो इनकी तनख्वाह बारह रुपये थी, बारह रुपये बताए, बासठ रुपये थी।
बस बासठ
जब ये फौज में थे इनकी सैलरी बासठ रुपये थी। आज ये कह रहे हैं उनकी चालीस हजार के आसपास होगी। उसी तुलना में करें उस समय गेहूं की कीमत कितनी बताई आपने?
सिक्सटी सेवन रुपया,
सिक्सटी सेवन। और आज जो गेहूं की कीमत है सेवेंटी सिक्स।
सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सेवेंटी, आज उसके साढ़े आठ, साढ़े अठारह सौ रुपया है।
आज एमएसपी क्या है गेहूं का? तो उस हिसाब से वेतन बढ़ा, बाकी सब चीज बढ़ी, आमदनी बढ़ी, लेकिन एमएसपी और गेहूं की कीमत नहीं बढ़ी। यही कह रहे हैं आप।
और एक बार बार ये किसान जब पेंशन मांगते हैं, एक एमएलए या एक एमपी पाँच साल एमएलए बनता है और लोगों की खाल उतारता है, वो पेंशन का हकदार है। एक खेत मजदूर साठ पैंसठ साल खेतों में काम करता है, उसको पेंशन की हक नहीं है। ये कितना प-, हमारे साथ तो पहले ही अन्याय हो रहा है। ये और कर रहा है। ये अगर ये इसका वेतन अच्छा होता तो बिहार के लोग, यूपी के लोग क्यों व्यापारी को डाल कर जो अपनी कणक दही बेचकर चावल पंजाब में भेजते? ये सब ऐसे ये जो कर रहा है व्यापार के। जब हम कहें हमको नहीं चाहिए, देखो आपको अगर हाड़ के महीने, गर्मी के महीने बोलो कोट पाओ, आप पाओगे? गर्मी के महीने बोलो आप कोट पा लो, आप पाओगे? तो अगर सर्दी में बोले आपको कपड़े उतार दो, आप उतार दोगे? तो ये बात तो उल्ट है ना। जो हमको बात नहीं चाहिए वो दे रहा है। अब किसान यहाँ देखो, गुजरात नज़-, नज़दीक है या बॉर्डर नज़दीक है? गुजरात में भुज के पास एक है, एक जगह पर एक होटल पर बैठक किया किसानों से, अपने किसानों से मिलाकर बात कर दी है, और बॉर्डर पर किसी से बात नहीं करता।
सही बात है, आपने बहुत वाजिब सवाल उठाया। और ये देखिए बीच में चूंकि जो सेवा करने आ रहे हैं कुछ भी अलग-अलग चीज़ बांट रहे हैं। अब ये देखिए चिक्की बांट रहे हैं, हालांकि चिक्की मुझे बहुत पसंद है।
तो संयोग देखिए, चिक्की लेकर आए। कहाँ से आए आप?
दिल्ली से दिल्ली से।
तो ये आप कहाँ से लेके आए, खरीद के लाए और बांट रहे हैं?
ये तो गुरु नानक देव जी ने दिया, वही हम तो बांट रहे हैं, हम तो हमने के बांटने वाले कौन है?
ये भी एक खास बात है।
हाँ जी।
क्या करते हैं आप?
मेरा अपना प्रॉपर्टी का काम है।
तो ऐसे बहुत सारे लोग यहाँ मिलेंगे और ये तजुर्बा बार बार मैं कहता हूँ, ये तजुर्बा बिना Singhu Border या टिकरी बॉर्डर पर आए बगैर आप नहीं कर सकते। किसानों की आवाज़ें आपने सुनी जो सेवा करने आए हैं और अलग-अलग ढंग से जिसकी जो कुवत है उस कुवत के हिसाब से कोई कुछ बांट रहा है, कोई लंगर में काम कर रहा है, कोई रोटियां बना रहा है, कोई सब्जियां काट रहा है और हर शख्स यहाँ अपनी भूमिका निभा रहा है, क्योंकि उसे लगता है कि यहाँ जो किसान बैठे हैं वो अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और उनकी हक की लड़ाई में अगर सेवादार की भूमिका भी वो निभा पाते हैं तो शायद कुछ सार्थक कर रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं दोस्तों, फिर मुलाकात होगी किसानों के बीच। नमस्कार।